अगर आप एक शादी शुदा वुमेन हो और आप अपने हस्बेंट से जुडिशल सेप्रेशन ले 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 हो या अपने हस्बेंट से अलग रह रहे हो और उस अलग रहने के दोरान आपका husband आपको बार-बार harass कर रहा है जो कि sexually harassment भी हो सकता है और mentally harassment भी हो सकता है तो आप अपने husband के against क्या legal action ले सकते हैं Hello everyone, मैं Advocate Ozy Ali, लौका पंच नामाचल मैं आपका स्वागत करती हूँ IPC का section 376B ये बोलता है कि अगर कोई woman अपने husband से अलग रह रही है like वो separate रह रही है या अपने husband से दूर रह रही है और उस दूरी के दोरान उसका husband उस woman को बार-बार harass करता है वो sexually harassment करता है या उस separation के दौरान वो उसके साथ sex करता है तो उस husband को कम से कम दो साल और अधिक से अधिक life imprisonment की भी punishment मिल सकती है और अगर आपके आस-पास ऐसा हो रहा है तो आप महिला आयोग में इसकी complain भी कर सकते हो और proper आपको इसमें guidelines भी दी जाएगी अगर वीडियो इंफॉर्मिट्व लगा हो तो मैं चैनल को लाइक करना सब्सक्राइब करना शेर जरू करना और साथी साथी इस्टागराब मुझे फॉलो करना बाबाई